Hello friends, welcome to my channel NSP Learning Hub because learning is life.
Hello बच्चों, आज मैं क्लास टेंथ मैथ्स के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन की सेकंड वीडियो लेकर आई हूँ। पिछली वीडियो में हमने 10 क्वेश्चन डिस्कस करे थे जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट थे और एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। चलिए करते हैं आज की वीडियो स्टार्ट। दी गई आकृति में यदि एंगल ए ओ बी बराबर 125 डिग्री सेंटीग्रेड हो तो C O D, angle C O D को ज्ञात करो। ये फिगर आपको दे रखी है, तो चलिए करते हैं सॉल्व। देखो बच्चों, दी गई आकृति में एंगल वन बराबर है एंगल टू के और एंगल थ्री बराबर है एंगल फोर के। इसी तरह एंगल फाइव बराबर है एंगल सिक्स के और एंगल सेवन बराबर है एंगल एट के। ऐसा इसलिए होता है कि संगत त्रिभुजों के संगत भाग हमेशा इक्वल होते हैं। अब हमने क्या करा, एंगल टू थ्री और सिक्स सेवन को हमने एक एक पार्ट्स में ले लिया और टू से इसको आगे हमने टू का मल्टीप्लाई कर दिया, यानी ये सभी एंगल दो दो एंगल के बराबर हैं, तो सबका सम 360 डिग्री हो गया। अब हमने इसको टू से डिवाइड कर दिया तो चारों एंगल का सम 180 डिग्री हो गया। और हम देख रहे हैं कि angle two plus angle three किसके बराबर है, एंगल ए ओ बी के। इसी तरह एंगल सिक्स और angle seven angle C O D के बराबर है, यानी angle A O B plus angle C O D equal हो गया 180 डिग्री के। और एंगल ए ओ बी की वैल्यू हमें दे रखी है 125 डिग्री। जब हम इसको 180 में से माइनस करेंगे तो हमें एंगल सी ओ डी की वैल्यू पता मिल जाएगी जो कि 55 डिग्री होगी। क्वेश्चन नंबर टू में देखो बच्चों, आकृति ओ वृत्त का केंद्र है और P T and P Q बाह्य बिंदु पी से वृत्त पर बनी दो स्पर्श रेखाएं हैं। यदि एंगल टी पी क्यू आपको दे रखा है 70 डिग्री हो तो एंगल टी आर क्यू का मान ज्ञात करो। चलो करते हैं स्टार्ट। देखो बच्चों, क्वेश्चन नंबर टू में इसमें एक हमें क्वाड्रिलेटरल यानी कि चतुर्भुज दे रखा है P T O Q, P T O Q. हमें पता है कि चतुर्भुज के चारों एंगल्स का sum one three hundred sixty degree होता है, तो हमने angle one plus angle two plus angle three plus angle four equal to three sixty degree ले लिया। हमने एंगल पी को माना एंगल वन, एंगल टी को एंगल क्यू, एंगल ओ को angle three and angle Q को एंगल फोर, तो चारों का सम हो गया 360 डिग्री। अब हमें पता है कि angle one plus angle three किसके बराबर होता है हमारा 180 डिग्री के, यानी कि चतुर्भुज में जो अपोजिट एंगल्स होते हैं उनका सम 180 डिग्री के बराबर होता है। तो एंगल वन की वैल्यू दे रखी है हमें 70 डिग्री, एंगल थ्री की वैल्यू निकल कर आ गई हमारी 110 डिग्री। और हम जानते हैं कि एंगल थ्री जो है, यानी कि एंग जो भी हमारी ये थ्योरम होती है, जो सेंटर से एंगल बनता है वो किसी दूसरे पॉइंट से बने एंगल का डबल होता है। तो जब इसकी वैल्यू 110 है तो ये टू एंगल फाइव के होगा, यानी कि हम एंगल फाइव अगर निकालेंगे जो कि एंगल आर है तो वो 110 को हम टू से डिवाइड कर देंगे, तो एंगल टी आर क्यू जो कि एंगल फाइव है उसकी वैल्यू 55 डिग्री सेंटीग्रेड आ जाएगी।
क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए बच्चों, एक वृत्त को बारह समान त्रिज्य खंडों में बांटा गया है। प्रत्येक त्रिज्य खंड का केंद्रीय कोण ज्ञात कीजिए। क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर बहुत ही आसान है। देखो बच्चों, एक सर, एक वृत्त को हमने बारह इक्वल भागों में बांट दिया है। हम जानते हैं कि वृत्त का केंद्रीय कोण 360 डिग्री का होता है। तो वृत्त को बारह त्रिज्य खंडों में बांटा गया है तो हम 360 को 12 से डिवाइड करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा 30 डिग्री, यानी प्रत्येक त्रिज्य खंड का केंद्रीय कोण 30 डिग्री का होगा। क्वेश्चन नंबर फोर देखो बच्चों, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये एग्जाम में कई बार आया हुआ है। एक वृत्त की परिधि और वर्ग का परिमाप बराबर हो तो वृत्त के क्षेत्रफल और वर्ग के क्षेत्रफल में संबंध ज्ञात करो। देखो बच्चों, क्वेश्चन नंबर फोर को कैसे सॉल्व करेंगे। वृत्त की परिधि बराबर वृत्त का परिमाप हमें दिया हुआ है। वृत्त की परिधि यानी कि टू पाई आर, जो कि इक्वल है वर्ग के परिमाप यानी कि चार इकाई के। तो हमें पता है टू पाई आर की वैल्यू, पाई की वैल्यू ट्वेंटी टू अपॉन में सेवन होती है, वो हमने इसमें लगा दी और हमारे वर्ग का परिमाप चार इकाई दे रखा है। तो इससे हम आर की वैल्यू यानी वृत्त की त्रिज्या निकाल लेंगे, जो कि हमारी सॉल्व कर कर आएगी सेवन अपॉन इलेवन इकाई। वृत्त का क्षेत्रफल बटे वृत्त का वर्ग का क्षेत्रफल, ये हमें निकालना है। तो वृत्त का क्षेत्रफल, वृत्त का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर और वर्ग का क्षेत्रफल तो फिर वन गुणा वन आपका एक ही आएगा। तो इसमें हम पाई की वैल्यू लगा देंगे और आर की वैल्यू हमने अभी निकाली है। जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो इसकी वैल्यू आएगी हमारी फोर्टीन अपॉन इलेवन, यानी हम कह सकते हैं कि वृत्त के क्षेत्रफल और वर्ग के क्षेत्रफल में चौदह अनुपात ग्यारह का अनुपात होगा। चलो बच्चों सॉल्व करते हैं आज का last question, question number five. Fourteen centimetre त्रिज्या वाले एक वृत्त के चतुर्थांश का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, जबकि हमें पाई की वैल्यू दे रखी है ट्वेंटी टू बाय सेवन। देखो बच्चों, बहुत ही आसान है ये क्वेश्चन। हमें वृत्त का चतुर्थांश निकालना है, यानी कि वन बाई फोर्थ पार्ट, जो कि हम मैंने शेडेड पार्ट में दे रखा है। दिया है वृत्त की त्रिज्या चौदह सेंटीमीटर, तो पाई की वैल्यू हमें पता है ट्वेंटी टू अपॉन में सेवन होती है। वृत्त का क्षेत्रफल बराबर पाई आर स्क्वायर, और वृत्त के चतुर्थांश का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, one by four by pi r square, यानी पाई पाई आर स्क्वायर का हम वन बाई फोर्थ कर देंगे। तो पाई की वैल्यू हमें दे रखी है, आर की वैल्यू हमें फोर्टीन फोर्टीन दे रखी है, सॉल्व करके इसका आंसर आ जाएगा one hundred fifty four centimetre square, यानी वृत्त के चतुर्थांश का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, one hundred fifty four centimetre square.